ABC science coaching centre के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। बयालीस हज़ार बयालीस हज़ार चयनित शिक्षकों की नियुक्ति पत्र तेईस से, जी हाँ, और साथ साथ एक चीज़ और बताया गया है कि पाँच सौ बासठ जो टेट सी टेट प्रमाण पत्र फर्जी मिले हैं, यानी जितना चौरानवे हज़ार का जो काउंसलिंग हो रहा था उसमें तैंतालीस हज़ार जो शिक्षक मिले थे उनमें से पाँच सौ बासठ का टेट प्रमाण पत्र फर्जी मिले। तो देखिए डिटेल क्या है आगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों के करीब इक्यानवे हज़ार रिक्त पदों में 2019 से आरंभ हुई नियोजन प्रक्रिया अंतिम रूप से चयनित करीब बयालीस हज़ार अभ्यर्थियों को 23 फरवरी से नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। शिक्षा विभाग के अधिकारियों की देखरेख में नियुक्ति पत्र नियोजन इकाइयों के माध्यम से बांटा जाएगा। नियुक्ति पत्र प्राप्त करते ही शिक्षक योगदान कर सकेंगे। कहने का मतलब है जैसे ही उनको सर्टिफिकेट मिलेगा, चयनित किया जाएगा, वैसे ही वो जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं। पात्रता और प्रशिक्षण प्रमाण पत्रों की जांच जिनकी पूरी हो गई है उनके वेतन का भुगतान भी शुरू हो जाएगा और जिनका नहीं हुआ है उनकी 30 सितंबर तक पूर्ण करके वेतन भुगतान आरंभ किया जाएगा। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने विभागीय सभागार में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर 23 फरवरी से नियुक्ति पत्र बांटने की घोषणा की है। हिंदुस्तान की खबर पर मुहर लगाते हुए श्री चौधरी ने कहा कि विभाग ने शिक्षा पात्रता, टेट और सीटेट प्रशिक्षण डिग्री की जांच अनिवार्यता में संशोधन करते हुए सिर्फ टेट और सीटेट सत्यता के आधार पर ही नियुक्ति पत्र दिया, यानी टेट या सीटेट, यानी बिहार टेट पास हैं या सीटेट पास हैं, उसी के आधार पर नियोजन किया जाएगा। तो चलिए अगला और एक और क्या दिया गया है जो देख लेते हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा कि तीन सौ अंठावन पात्रता प्रमाण पत्र संदेह के घेरे में है, फर्जी डिग्री वाले को नहीं होंगे बहाल, उन पर होगी कार्रवाई। साथ साथ एक और दिया गया है जो देख लेते हैं। सबसे पहले फर्जी प्रमाण पत्र वाले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। विभाग ने अब इन सभी पाँच सौ बासठ फर्जी टेट प्रमाण पत्र वाले एवं अन्य प्रमाण पत्रों की जांच भी की जाएगी। सबसे पहले उनको प्रमाण पत्र जांचा जाएगा। मंत्री ने बताया कि केवल टेट और सीटेट सत्यापन में सही पाए गए चयनित अभ्यर्थी बहाल किए जाएंगे, लेकिन प्रशिक्षण प्रमाण पत्र की जांच में कोई फर्जी निकला तो न सिर्फ उनकी नौकरी जाएगी बल्कि उनको भुगते राशि की वसूली तथा कानूनी कार्रवाई का भी सामना करना पड़ेगा। साथ साथ क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। राज्य के प्रारंभिक विद्यालय के लिए अंतिम रूप से चयनित बयालीस हजार शिक्षक अभ्यर्थी के शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्रमाण पत्रों की जांच में शिक्षा विभाग को कुल 920 अभ्यर्थी जो है वो संदेह के घेरे में आए हैं, जिनमें से शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका खुलासा किया। मंत्री ने कहा कि 920 अभ्यर्थियों में से पाँच सौ बासठ प्रमाण पत्र फर्जी और फेंक पाया गया है।
वहीं तीन सौ अंठावन है अभ्यर्थी वो पात्रता के संदेह के घेरे में हैं। इनकी जांच और गहनता से की जाएगी। उन्होंने बताया कि सेंट्रल टीईटी के तिरानवे सर्टिफिकेट भोजपुर में मिले, पैंसठ फेक प्रमाण पत्र वाले पूर्वी चंपारण मुजफ्फरपुर में उनतीस, नालंदा में सीटेट के तेजब तेरह फर्जी प्रमाण पत्र मिले हैं। बात बिहार टेट की करें तो नालंदा में पच्चीस, सिवान में पैंतीस डिग्री सत्यापन फर्जी में है। खास बात यह है कि ये सभी डिग्री धारक तीन चरणों में संपन्न नियोजन प्रक्रिया से गुजरते हुए अंतिम रूप से, यानी तीन चरण में ये पार हो गए और अंतिम में ये पकड़े गए हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा कि फेक डिग्री वाले पाँच सौ बासठ अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर रोक लगा दी गई है। इसके साथ ही इन पर आपराधिक मुकदमा भी चलेगा। जाहिर सी बात है क्यों नहीं चलेगा, क्योंकि इनका फेक है। संबंधित जिला के प्रशासन द्वारा इन पर कार्रवाई की जाएगी। इन्होंने नियोजन की प्रक्रिया को न सिर्फ बाधित किया बल्कि दूसरे मेधावी उम्मीदवारों की हकमारी भी की। उन्होंने अपील की है कि आगे नियोजन प्रक्रिया में कोई फर्जी प्रमाण पत्र वाले आवेदन न करें। यानी इससे ये संदेश दिया जा रहा है कि अगर कोई भी फर्जी वाले हैं वो फिर आगे चल के इसका काम न करे। तो देख लीजिए, ये है सोलह फरवरी का न्यूज़ है हिंदुस्तान पेपर का। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल पर बने रहें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों को शेयर करें। जय हिंद।